Hi friends, welcome to my YouTube channel. मैं KARAN आज आपको इंट्रोडक्शन ऑफ Computer के बारे में बताने वाला हूँ। इंट्रोडक्शन Computer में हम देखेंगे कि हमारा Computer का full form क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, जो Computer का वर्ड है वो कहाँ से लिया गया है और उसका मीन्स क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं Computer का full form. तो Computer के full form में सी फॉर होता है common, O for operating, M for machine, P for particularly, U for use for, T for technical, E for education, R for research. अगर हम इसको एक साथ देखते हैं तो common operating machine particularly use for technical education and research, मतलब एक ऐसा मशीन जिसे हम पार्टिकुलरली अपने टेक्निकल एजुकेशन और रिसर्च के लिए यूज करते हैं। ये भी एक तरीके से आपका डेफिनेशन होता है। अगर आपसे कोई पूछे what is computer, तो आप इसको बोल सकते हैं कि computer is a common operating machine particularly use for technical education and research. इसे भी आप अपना डेफिनेशन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम एक और डेफिनेशन Computer में देखते हैं। इसमें होता है computer is an electronic device by which we can solve the any type of arithmetic and logical problem. मतलब Computer हमारा एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसे हम किसी भी अर्थमेटिक एंड लॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज करते हैं। तो ये रहा हमारा डेफिनेशन Computer का और Computer का full form. ये वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है Computer का, क्योंकि यहीं से हमारे Computer का बेस स्टार्ट होता है। अब हम आगे देखते हैं, इसमें हम देखेंगे Computer का जो वर्ड है वह कहाँ से लिया गया है और उसका मीन्स क्या होता है। तो Computer का जो हमारा वर्ड है वह लैटिन लैंग्वेज के कंप्यूट वर्ड से लिया गया है, जिसका मीन्स होता है कैलकुलेशन, मतलब जोड़ना घटाना, कैलकुलेट करना। अगर आपसे कोई पूछता है कि Computer का जो लैंग्वेज है वह कहाँ से लिया गया है और उसका मीन्स क्या होता है, तो उसको आप बता सकते हैं the term computer was by Latin language compute word which means calculation. मतलब Computer का जो वर्ड है हमारा Computer, वो लैटिन लैंग्वेज के कंप्यूट वर्ड से लिया गया है, जिसका मीन्स हमारा कैलकुलेशन होता है। अब हम देखते हैं Father of computer. तो आपने पहले पढ़ा होगा Computer के फादर चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। चार्ल्स बैबेज ने सबसे पहले डिफरेंशियल इंजन का निर्माण किया था 1822 में। इस इंजन का काम था किसी भी डाटा को स्टोर करना, उसका इनपुट देना, उसका आउटपुट देना और इस डिवाइस को कंट्रोल करना। उसके बाद इन्होंने एक और इंजन का निर्माण किया, एनालिटिकल इंजन। ये 1837 में इन्होंने निर्माण किया था। इस इंजन के द्वारा एल्जेब्रिक कैलकुलेशन में डेसिमल को बढ़ाया गया था। हम आज भी यही इंजन यूज करते हैं जिसमें हमारा 20 प्लेस तक डेसिमल जा सकता है। आप अगर कोई भी कैलकुलेशन करते हैं तो वह 20 नंबर से आगे नहीं जा सकता। सेकेंड इंजन हमें किसी भी डाटा को स्टोर करने के लिए, उसका आउटपुट देने के लिए और उसको कंट्रोल करने के लिए हेल्पफुल था।
इसके बाद हम पढ़ेंगे फंक्शन ऑफ Computer, जो कि आपको अगले वीडियो में मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आपको ऐसे ही वीडियो आगे भी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.